Welcome everyone, स्वागत आपको अंडलर्णिंग पाथ शाला में हम लगादार J.E.Mains और नीट के previous year questions को discuss कर रहे हैं previous year questions को discuss करने से ये फायदा होता है कि किसी भी chapter के main main topics क्या है उस पे हम और भी ज़्यादा focus कर सके तो previous year questions को अपन discuss करते रहेंगे जिससे कि आप हमारे channel से भी जुड़े रहें और J.E.Mains और नीट से भी जुड़े रहें solution and colligative properties का आप discussion करेंगी जिसका हम part 1 दिखेंगे आज Atomy structure और metallergy हम discuss कर चुके हैं जिस बच्चे ने ये दो topics नहीं पड़े हैं जिनके previous year questions को नहीं देखा है वो description box में जाके link पे क्लिक कर सकता है आपको पता लग जाएगा कि Atomy structure के main main topics क्या क्या थे और metallergy के क्या क्या main topics थे तो शुरुआत करते हैं solution and colligative property के first question देखते हैं first question से first question में दे रखा है कि 6.02 into 10 की power 20 molecules of urea are present in 100 ml of its solution concentration of urea solution will be urea के इतने molecules डाले हैं आपने 100 ml पानी में ठीक है 100 ml का solution बना दिया आपने इसका मतलब आप देखो concentration निकालनी है concentration अब सारे option में देख सकते हो कि सारी की सारी क्या है concentration molarity तो molarity बतानी है molarity क्या होता है n of solute upon volume of solution in liter देखो कुछ बच्चे ऐसे बोलेंगे या फिर अपन क्या बोल सकते हैं millimoles of solute upon volume of solution in ml तो दोनों formula कभी भी लगा सकते हो आप दोनों formula आपके सही है उपर अला मिली कर जिया तो नीचे अला भी आपका मिली होना चाहिए तब जाके n of solute upon volume of solution in liter आएगा तो question पर depend करता है कि क्या है जिससे आपका answer जल्दी आए वो अले अप्रोच लगा और answer निकालो हमें सिर्फ answer निकालने से मतलब तो मोल्स निकालते हैं 6.02 इंटू 10 की पावर 23 मतलब यह लगभग कितना हो जाएगा 6.02 इंटू 10 की पावर 20 अपॉन 6.02 इंटू 10 की पावर 23 volume लीटर में तो बता नहीं रखा अरे भाईया फस गए फसने हैं नहीं भाईया 100 ml को लीटर में कनवर्ट करो इंटू 10 से क्या करेंगे multiply क्योंकि लीटर में कनवर्ट कर रहे है अमेल को तो यह कितना हो जाएगा 6.02 टू कड़ गया तो यह कितना हो गया यह 10 की पावर 3 यह 10 की पावर 3 तो पहला सवाल जो था अपना AEEE 2004 का तो आप इसमें देख सकते हो कि कॉंसेंट्रेशन के उपर बेज सवाल था इसका सॉल्वीशन से कोई इता ज्यादा रिलेशन नहीं था तो जिसको एक के बाद ही सॉल्वीशन चेप्टर चालू करो जिससे कि आपका मोल कंसेट अगर अच्छा होगा तो आपका सॉल्वीशन वाला चेप्टर और भी अच्छा हो जाएगा question number two which of the following aqueous solution will exhibit highest boiling point भाई जिसमें elevation in boiling point ज्यादा होगा उसका solution का boiling point क्या होगा ज्यादा ठीक है तो elevation boiling point जोकी डेल्टा टी भी होता है वो proportional होता है concentration के ठीक है और आई के अब concentration आप molarity भी ले लो या molality ले लो फरक बस ध्यान इस चीज का रखना है कि अगर अलग लग solution को आप अगर compare कर रहे हो उन सबका boiling point अगर आप compare कर रहे हो तो उन सारे solution की concentration क्या होनी चीए same तो जही वाले बहुत समझदार लोग हैं तो वो molarity देख रहे हैं तो आप concentration क्या देखोगे obviously molarity तो molarity के तो proportional हो गई सरी साथ साथ आई क्या होगा आई क्या होता है वेटा went of factor तो हर एक के लिए अपन देख लेते हैं i into c जिसका product जादा होगा उसमें elevation जादा आएगा उसका boiling point जादा होगा तो i into c करके देखते हैं हर एक solution के लिए तो इसके लिए देखते हैं Na2SO4 के लिए कितना हो जाएगा point 01 into ये ions कित्ते देगा अपने अब देखो बेटा alpha तो दे नहीं रखा है तो इसका मतलब ये इसको strong electrolyte मानेंगे जो भी ionic compound होता है उसको अपन strong electrolyte मानते हैं और जो organic compound होते हैं उनका dissociation काफी कम होती है पानी के अंदर या होती ही नहीं है जाएगा आपके i की value कित्ती हो जाएगी 3 alpha given होता तो अपन को i निकालना पड़ता तो अपन को इतना load नहीं लेना है ठीक है question आसान सा है तो number of ions कित्ते produce करेगा 3 तो 0.01 into 3 इसके लिए कितना हो जाएगा 0.01 into 2 इसके लिए कितना हो जाएगा 0.015 into 1 ठीक है क्योंकि ये dissociate का पी कम होता है तो i की value कुछ भी नहीं होगी ये आपका dissociating नहीं होगा non electrolyte बोलेंगे यूरिया को glucose भी एसी non electrolyte तो इसका भी कितना हो जाएगा 0.015 into 1 अब देखो elevation सबस्यादा किसमें आएगा जिसका i into c ज़्यादा है सबस्यादा i into c किसका आ रहा है n into SO4 वाले का इसका अ अगला देखते हैं question number 3 if alpha is the degree of dissociation of Na2SO4 event of factor i used for calculating molecular mass is तो iota की value event of factor की value निकाल नहीं है आपको अब i कैसे निकालोगे number of ions जितने आपके बाद reaction के बाद जितने हैं ठीक है जो कि ऐसे ही बोल सकते हो moles of ions या number of ions initially पहले कितने थे तो मैं concentration भी ले सकता हूँ तो मैं क्या करता हूँ कि 1 M ले लेता हूँ क्योंकि concentration तो cut जाएगी यहां पर तो Na2SO4 मैं आपको करके भी बताता हूँ ऐसा नहीं है कि मैं आपको रटा रहा हूँ तो Na plus plus twice of नहीं SO4 2- यह हो गया तो concentration लेके बता रहा हूँ क्योंकि कई सारे बच्चे मेरे से पड़ेवे नहीं हैं तो C into 1 minus alpha यह आपका कितना लेगा concentration मतलब moles के proportional होगी तो number of ions के proportional होगी तो यह कितना हो जाएगा आपका 2C alpha और C alpha तो iota की value reaction के बाद में कितनी हो जाएगी तो 2C alpha plus C alpha into C into 1 minus alpha तो यह कितना हो जाएगा C plus 2C alpha upon initially पहले कितना था C तो आप देख सकते हो C तो कट जाता है इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि C तो कट जाता है तो क्यों ना आपन इसको 1 molarity मान लेते हैं हर बार के लिए ताकि हर बार के लिए काम ही खतम पर यह ऐसा तभी करना जब एक सब्स्टेंस आपका dissociate हो रहा हो अपने ions में तो यह सा क्या हो जाएगा 1 plus 2 alpha तो यह हो गया सब्सक्राइब ठीक है या फिर ऐसे देख लिया करूं moles of ion after reaction upon moles of ion before reaction initially पहले कितने थे हैं आजाते हैं question number 4 पे equimolar solution in the same solvent have अब देखो बेटा दो solution लिये हैं यह solution 1 ठीक है और यह solution 2 दोनों की concentration बराबर है अगर equimolar है तो मुझे बच्चा बताओ कि इन दोनों की molarity भी अगर molarity equal है तो molality equal होगी की नहीं तो कई सारे बच्चे confuse आते हैं confuse नहीं होना है अगर दोनों की molarity same है तो molality भी same है percentage w by w भी same है percentage v by v भी same है अगर दोनों की concentration same कर दो चाहे कोई सी भी concentration same हो चाहे molarity same हो तो molality भी उनकी same होगी percentage w by w भी same होगा तो ऐसे question आपको confuse कर देते हैं ये शब्द लाके अपनको बेटा confuse नहीं होना है अगर इनकी molarity same है तो इनकी molality भी क्या होगी same इन दोनों की molality क्या होगी same अब दोनों same ही solvent के इंड़ डाले गए है इसका मतलब kb और kf की value ये भी क्या होगी same इसका मतलब delta tb जो भी आईगी value चाहे आप इस solution 1 की लिए लो solution 2 की लिए लो दोनों में same आएगा और delta tf मतलब depression in freezing point भी क्या आएगा same अगर elevation in boiling point आपका same आएगा इसका delta tb 1 मान लेते हैं solution 1 का वो किसके बराबर होगा delta tb 2 जो भी second solution अगर दोनों का elevation in boiling point बराबर है और obviously बराबर होगा क्योंकि molality same है आपके kv kf की value भी क्या है same तो दोनों की value क्या होगी same ठीक है solute के बारे में बता नहीं रखा है कि solvent के अंदर डाला क्या है तो हम यह मान के चलेंगे कि दोनों में same type का ही solute डाला है तो i की value भी क्या होगी same तो अगर elevation in boiling point आपका same है और freezing point भी क्या होगा same freezing point के अंदर depression जो भी आएगा वो भी क्या होगा same इसका मतलब same boiling point and same freezing point इत्ता लंबा solution मुझे बताना पड़ा क्योंकि यह आपको यह बताना पड़ेगा मुझे क्योंकि कई सारे बच्चों को तो यही पता नहीं है कि दो solution के अगर molarity same है तो उनकी molality भी same होगी %WYW भी same होगी वनना इत्ता लंबा बताना ही नहीं पड़ता बस molality same है KBKF की value same है क्योंकि दोनों same solvent के नदर डाले गए तो बस बात कदम boiling point और freezing point दोनों का क्या होगा same तो directly बोल सकते थे बहुत logical question तो आ जाते हैं question number 5 पे two solution of a substance that is non electrolyte मतलब dissociate नहीं हो रहा है अपना पानी में are mixed in a following manner 48, 480 ml of first solution देश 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 5, 20 इत्ता यह सब कुछ final variety बतानी दो solution को मिला दिया ठीक है अब obviously बात है दो solution को मिला दिया तो moles भी बढ़ेंगे volume of solution भी increase होगी तो दोनों बढ़ेंगे इसका मतलब molarity change होगी अब molarity का दो formula होते है n of solute moles of solute upon volume of solution in liter एक formula तो यह होता है और एक mili mole भी बोल सकते हो solute upon volume of solution in ml देखो बेटा दोनों रस्तों से answer same ही आयेगा लेकिन अगर अगर अपन यह वाला formula इस्तमाल करेंगे तो answer जल्दी आ जाएगा और हमार को यह ही चाहिए होता है examination time पे कि हमारा answer जल्द से जल्दा है तो मिली मोल्स टोटल मिली मोल्स बढ़ जाएंगे एक तो इसके मिली मोल प्लस इसके मिली मोल क्योंकि दोनों के दोनों में सब्स्टेंस क्या है सेम डाला गया दोनों में तो 480 अगर अलग अलग सब्स्टेंस होता तो अपन मिली मोल्स को प्लस नहीं कर सकते है 480 इंटू 1.5 यह तो होगे मिली मोल आ गये 520 इंटू 1.2 यह मिली मोल आ गये दोनों को प्लस कर दिया volume टोटल कित्ती हो जाएगी 1000 होगे अब देखो यह calculation काफी tough लग रही होगी बच्चों को नहीं बेटा आसान सी calculation है आप ऐसा क्या करो जुगार सा करो 50-2 इंटू 15 ऐसे लिख सकते हैं पहले वाले expression को तो ऐसा इसकी वेज़े से value कित्ती है जाएगी 750-30 तो यह कित्ता हो जाएगा 720 ठीके और 5 52 इंटू 12 को अपन के लिख सकते हैं 50 प्लस 2 इंटू 12 तो यह कित्ता आजाएगा 600 और 24 तो यह 624 तो दोनों को प्लस कर देते हैं तो यह कित्ता आजाएगा 1344 पॉन 1000 तो यह कित्ता आजाएगा 1.344 फटा फट सवाल हो गया हम देखो सिर्फ आपको मैथमेटिक्स का काम करना था इसमें बाकी जनरल सा सवाल था कुश्चन नमबर 6 पर आजाते हैं बेंजीन और टॉल्विन फॉर्म नीरली आइडिल सॉलीशन मतलब दोनों आइडिल सॉलीशन बना रहे हैं वेपर प्रेशर दे रखा है बेंजीन का कितना दे रखा है वैया 75 टॉर्विपर प्रेशर ऐसी टॉल्विन का दे रखा है आपका कितना by store ठीक है partial vapor pressure बताना है benzene का इसका मनलब vapor pressure tolvin से हमें कोई मतलब है क्या नहीं बिल्कुल भी कोई मतलब नहीं है इसका फाल तु डाटा दे रखा है इतना बड़ा कुसन कर रखा है अपन को simple partial pressure पूछा है किसका benzene का जो कि किसके बराबर होगा किते बराबर हो जाएगा xb जिसमें ये क्या होता है mole fraction benzene का into vapor pressure जो भी आपका benzene का होता है तो mole fraction निकालते हैं अपन xb क्या हो जाएगा nb upon nt plus nb ये हो जाएगा ठीक है तो nb की value निकाल के देखते हैं अब इसका 78 दे रखा है ग्राम ठीक है benzene का देख लो c6 h6 तो इसका अनलब 72 plus 6 तो ये किते 78 ग्राम आजाएगा आपका molar mass ठीक है इसका मतलब benzene के mole तो हो गए एक ठीक है क्योंकि 78 ग्राम दे रखा है molar mass निकाल लिया tolvin का molar आपको moles निकालने है tolvin क्या होता है बेटा ऐसा कुछ होता है इसका अनलब carbon किते हो जाएंगे 7 hydrogen किते हो जाएंगे 8 ठीक है तो यहां से अपन mole निकाल लेते हैं तो यह किते हैं इसका molar mass पहले निकाल लो फटा फट 7 into 12 plus 8 तो यह किते हैंगे 84 plus 8 जल जल दी calculation करनी मैठा 92 ग्राम ठीक है तो moles किते हैंगे tolvin के 46 upon 92 मतलब approximately approximately क्या exact value 1 by 2 आ रही है ठीक है तो benzene के mole fraction किते हैंगे 1 upon 1.5 तो यह किते हैंगे आपका 2 by 3 तो partial pressure किते हैंगे यह बेंजीन का 2 by 3 into vapor pressure किते है 75 तो यह आपका आगया 25 यह आगया 50 टोर ठीक है simple सा था सबन तो आपको बस यह formula apply करना था बाकी अपने moles और mole fraction निकालने दे फट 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 question number 7 पर आ जाते हैं density दे रखी है acidic solution की acidic acid के solution की इतनी कुछ इसकी molarity कुछ दे रखी है आप क्या करो data को पहले ही लिग दो solution की molarity बेटा किती है 2.05 ठीक है और density दे रखी है solution की किती दे रखी है 1.02 ग्राम पर ml आपको बतानी है molality molality जिसको हम छोटे m से भी बोलते हैं तो यह बतानी है जो concentration आपको निकालनी है अब इसमें देख सकते हो जो concentration अपनको निकालनी है सबसे बढ़िया रहता है उसका formula आप पहली लिग दो provided formula आपको याद होना चाहिए तो N of solute जो कि किता हो जाएगा CH3COH जो कि आपका solute है ठीक है upon mass किसका आजाता है इसमें solvent का अगर आप solvent का mass gram में ले रहे हो तो आप क्या करोगे 1000 से multiply क्योंकि kg में होना चाहिए आपका इसमें molality में ठीक है तो यह अपन फॉर्णदा लगा लेते हैं molality का तो अपन को क्या चाहिए मेटा mols चाहिए CS3COH के और solvent का mass चाहिए फस गया वह तो दे ही नहीं रखा है concentration बता रहा है और D of solution दे रखा है molality बता रहा है अब नहीं दे रखा है तो अपन क्या करें इसके लिए सबसे best क्या चाहिता है आप किसी एक concentration term में denominator को 1 करने की कोशिश करो किसी भी एक concentration में तो मैं क्या करता हूँ molarity को पकड़ लेता हूँ तो molarity में अगर आपको denominator 1 चाहिए तो मैं क्या assume कर लेता हूँ volume of solution अपनी कित्ती है एक लीटर तो denominator को 1 करके क्या फायदा हो जो molarity होगी वही आपकी क्या होगी CHT COH के mol बन जाएगी अब मैंने एक लीटर ही क्यो ली ताकि डिरेक्टी mol किसके बराबर आजे है molarity है अब अब अपन को mols तो पता चल गए बस time खतम तरी time होता है W of solution minus W of solute अब solution का mass कैसे निकाले तो solution की volume बता रहा कि density बताया कि mass कित्ता हो जाएगा अब यह देखो density gram पर ml में पर ml में पर ml में पर ml में और volume किसमें एक लीटर में एक लीटर में इसका मतलब W आगर gram में लाना है तो 1.02 into क्या करना पड़ेगा 1000 से multiply क्योंकि एक लीटर कित्ते के बराबर होता है 1000 ml के minus W of solute जो की कित्ता हो जाएगा 2.05 जो की mole है multiply by solute का molar mass तो molar mass निकाल के देखते हैं तो यह कित्ता हो जाएगा 12 plus 12 plus 4 plus 32 CH3 सिवच कित्ता हो जाएगा 12 12 12 12 24 24 28 28 और 32 60 आजाएगा ठीक है 60 आजाएगा तो यह हो गया 20.5 हो जाएगा यह और यह इसके भी कट जाएगे तो यह कित्ता आजाएगा 1020 0 minus 20.5 20.5 को रफ में ही calculate कर लो तो यह 20.5 इंटू 6 हो जाएगा है तो यह कित्ता आजाएगा तो यह कित्ता आजाएगा 897 ठीक है मोल्स कित्ते दे रखे हैं 2.0 अब मोलैलिटी निकाल लेते हैं 2.05 अपॉन सॉल्वेंट का मास कित्ता आजाएगा अपना 897 आजाएगा ठीक है 897 इन्टू 1000 यह कट्ड़ गया यह कट़़् गया यह हो गया तो 2.050 अपॉन 900 के असपास मान लेते हैं अप्रोक्सिमेटल इसको तो यह आजाएगा 2.something something कुछ तो आजाएगा बस अप्रोक्सिमेट केलकुलेशन करने हैं अपन को प्रोपाइल अलकॉल का मिक्सचर उसका वेपर प्रेशर किता है 290 इसका मतलब पी एस जो की सॉलूशन का दे रखा है 290 mm ठीक है साथ साथी लिखते रो वेपर प्रेशर अफ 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 प्रोपाइल अलकॉल is 200 तो यह किता हो जाएगा पी ए नॉट जो भी किसका है प्रोपाइल अलकॉल का तो जो किता दे रखा है 200 mm पी ए नॉट आपको किसका पता नहीं है इथाईल अलकॉल का पता नहीं है इफ मोल फ्रेक्शन ऑफ इथाईल अलकॉल is 0.6 और उसी का वेपर प्रेशर आपको बताना है प्यॉर इथाईल खोलगा तो यह हमको पता नहीं है और आपको मोल फ्रेक्शन बता रखें इए के 0.6 इसका मतलब X of PA किता हो जाएगा 0.4 और मैं लगा लो PS is equal to PA0 PAX PA PLUS PA PA 0 into X यह हो जाएगा PS की value दे रखी है 290 formula में put करना है वस कुल में लागे है 200 into 0.4 PLUS जो मैं पता नहीं है 0.6 तो यह लगबग किता हो जाएगा या 80 80 minus 290 किता हो जाएगा 210 तो 0.6 इंटू PEA 0 तो यह किता आजाएगा यह लगबग आजाएगा percentage solution of substance is isotonic with percentage solution of urea in the same solvent solvent दोनों में क्या है same if density of both the solution is this अब यह percentage क्या असरो अब कई बच्चे सोचेंगे सर समझ में नहीं आ रहा percentage w by w लें कि percentage w by v लें दोनों में से कौन सी percentage लें बिटा आपको इसी भी ले लो दोनों बराबर होगे क्यूँ? क्यूँकि w of solution और volume of solution क्या होगा बराबर क्यूँकि density किती है एक आपको इसी भी लो तो हम अपने reference के लिए क्या कर लेते हैं इसको percentage w by v मान लेते हैं इसके पीछे logic बताता हूँ कि ये percentage w by v क्यों ले रहे हैं अब देखो दोनों solution isotonic है इसका उनलब दोनों को osmotic pressure क्या होगा बराबर तो C1RT is equal to C2RT दोनों का temperature बराबर ही है मान के चलना पड़ेगा नहीं भी दे रखा होगा तो इसका उनलब दोनों की concentration क्या है बराबर तो दोनों की molarity क्या होगी same तो molarity बराबर कर लेते हैं तो assume कर लेते हैं कि 100 ml का volume of solution है ठीक है 100 ml का volume of solution अब दोनों ही case में volume तो क्या होगी अगर दोनों की molarity same है ठीक है दोनों की molarity क्या है same volume of solution दोनों में क्या है 100 है तो volume same आगया तो moles क्या होगे same ठीक है, moles क्या होंगे? सिंग तो जितने इस substance के moles होंगे, उतने ही urea के moles होंगे अब substance के moles कैसे निकालेंगे? अगर यह hundred मैंने दे दिया, अब यह hundred मानने का यह फायदा है, जैसी मैं यह hundred मानूँगा, यह percentage w by v किसके बराबर हो जाएगा? mass of substance, देख भी सकते हो, परसेंटे w by v क्या होता है? w of solute upon volume of solution into hundred, अब यह होता है, volume in ml होता है 100 ml मानने से ही क्या होगा? denominator क्या हो जाएगा? 1, अपसे बही concept denominator को 1 करना है तो w of substance कितना आ जाएगा? 5.25, moles कितने हो जाएगे? 5.25 by m, is equal to urea का mass वापस है 1.5 upon इसका कितना हो जाएगा? 60, molar mass तो m की value आ जाएगी कितनी आ जाएगी? 60 into 5.25 upon 1.5 इसको solve कर लो यह approximate 4 के असपस अपन लग रहा है करके देख लेते हैं 150 into 4 हो रहा है क्या? नहीं, 600 something को चा रहा है ठीक है कोई बात नहीं 600 something को चा रहा है 5 to 5 आ रहा है 5 सी काटना पड़ेगा तो यह कितना हो जाएगा 5 2 और यह कितना हो जाएगा 105 तो यह कितना हो जाएगा 105 into 2 210 ग्रावब आ गया अगला सवाल चलते हैं Question number 10 Vapor pressure of a water is this If 18 gram of glucose is added to 178.2 gram of water Vapor pressure of a resulting solution will be ठीक है तो simple है Pressure solution का क्या होगा अब यह तो non electrolyte है Glucose क्या है Non electrolyte इसका मतलब इसकी वज़े से तो कोई vapor pressure होगा नी तो अपन direct क्या बोल सकते है Vapor जो भी pressure आएगा जो पूरे container में होगा वो सिर्फ किस वज़े से होगा पानी की वज़े से तो Pw not Pw not into x of w ठीक है तो Pw not कितना दे रखा है आपको 17.5 Moles पानी के कितने हो जाएंगे 178.2 by 18 upon 178.18 प्लस इसके Moles कितने हो जाएंगे Glucose के 18 upon इसका 120 होता है Molar Mass आप calculate करके देख ले ना Glucose का ठीक है तो यह लगबग हो जाएगा इसको solve करना पड़ेगा 178.2 upon 18 तो यह हो जाएगा 18 18 को अगर अपन 9 से multiply नहीं नहीं उपर सकते 9 से multiply करके दिखते हैं नहीं मत करो स्वाल ही कर लेते हैं पूरा 15, 15, 28, 28, 15, 28, 28, 28, 28 का 24 24 ठीक है हो जाएगा यह 6 यह आपका 3 से अगर आपन डिवाइट करेंगे तो 5 28 मतलब 8 1 4 ठीक है इसको करें तो 54 54 और यह 41 41 41 divided by 36 54 आ रहा है 9 41 मतलब 6 9, 64 ठीक है 96.4 और यह आपका करता आ रहा है 0.1 तो 117.5 इन्टू 96.4 अपॉन 96.5 लगभग 17.5 के असपास लेकिन 17.5 के से कम ही होगा जो भी होगा तो अनसर क्या हो जाएगा 3 कैलोक्रेट करने की कोई जरूरद नहीं है आपको क्योंकि मैक्सिमम मोल फ्रेक्शन तो पानी के ही है ग्लुकोस का बहुत कम है ठीक है 11 कुशन पर आजाते हैं वेपर प्रेशर औफ प्यॉर लिक्विड ए दे रखा है 520 mmHg एंड डेट औफ प्यॉर लिक्विड भी दे रखा है 1000 लिखते चलते हैं ठीक है ठीक है ठीक है तो वेपर प्रेशर एक तरीके से आपका सॉलीशन अगर इसमें बॉइल हो रहा है इसका मतलब यह कितना हो जाएगा 760 में ठीक है आपको मोल फ्रेक्शन बताने है मिक्स्चर में A के वापस है वही फॉर्मूला 760 अब A के बताने ना तो उसके टर्म में ही लाने की कोशिश करो फॉर्मूले में तो मोल फ्रेक्शन ओफ XA इंटू 520 प्लस 1000 इंटू 1 माइनस X है ऐसा कर लिया 1000 माइनस माइनस माइगा क्योंकि यह 1000 है और यह क्या है 520 तो 1000 माइनस 520 किता हो जाएगा ठीक है 500 500 माइनस 20 480 X है और यह किता हो जाएगा 760 760 को अगर अपन इससे माइनस कर देंगे 1000 से तो लगबग 300 300 माइनस 60 300 माइनस 60 240 is equal to 480 XA XA की value किता है जाएगी 0.5 इसका मतलब percentage XA किता हो जाएगा आपका 50 प्रतीशन बस answer अगले question करते है question number 12 N-heptane को और ethanol को mix किया है which of the following statement is correct regarding the behavior of solution दो solution को mix कर दिया है तो ये इत्ता तो पता चली गया कि इसमें molar mass का काफी अंतर है आसपास तो है नी तो ideal solution तो नहीं बनेगा इन दोनों का जो भी solution बनेगा वो non ideal होगा अब देखते हैं positive होगा कि negative होगा अब इन दोनों की बीच में force of attraction जादा होगा कि ethanol, ethanol की बीच में जादा होगा ethanol, ethanol की बीच में H bonding होगी लेकिन इन दोनों की बीच में कोई भी इस तरीकी की bonding नहीं होगी इसका मतलब डालने के बाद force of attraction क्या हुए है किसी individual particle को देखने के कम हुए है इसका मतलब ethanol और ethanol की जो force of bonding है वो EH से क्या होगी ज्यादा होगी, force of attraction कम हुए डालने के बाद force of attraction अगर आपके कम हुए है इसका मतलब कम उड़ेगा कम उड़ेगा नहीं, ज्यादा उड़ेगा force of attraction तो कम हुए है न, तो ज्यादा उड़ेगा कौन आपका? solution solution अगर ज्यादा उड़ेगा, इसका मतलब PS की value इस पूरी idle solution वाले जो होता है कि P E naught X E plus P H naught X H इन सबसे ज्यादा होगी PS की value जो भी एक value होगी ये apparent value से क्या होगी? ज्यादा होगी जो भी idle solution से उससे ज्यादा होगी इसका मतलब आपका positive deviation हो गया तो इस तरीके से देखना होता है question number 13 में आ जाते हैं दो liquid है, दोनों idle solution बना रहे हैं vapor pressure दोनों के solution का कितना है? यह सा कुछ है तो vapor pressure solution का कितना है? 550 ठीक है और moles दे रखे हैं कितने moles हैं यह x के? एक 1 mole x है और 3 mole y है ठीक है 1 mole of y is further added vapor pressure of solution is increases by 10 mm ठीक है, 1 mole और डाल दिया इसका मतलब x की mole तो बराबर ही उत्ती रहेंगे और इसके कितने बोल जाएंगे? 4 mole वाई अब नया vapor pressure कितना हो जाएगा? solution का 10 से बड़ा है 10 से बड़ा है 2 बोला है ठीक है तो 560 mm इसका हो जाएगा? आपको बताना है दोनों का vapor pressure तो ऐसा कर लेते हैं x का vapor pressure हम x मान लेते हैं इसका तो vapor pressure क्या मान लेते हैं? pure vapor pressure कितना इसका मान लेते हैं? x इसका vapor pressure जो भी y का होता है वो अपन y मान लेते हैं तो x into mole fraction कितने हो जाएंगे? x एगे 1 by 4 plus y into 3 by 4 is equal to 550 इसका ही देखलो आप x into 1 by 5 plus y into 4 by 5 तो ये कितना हो जाएगा? 560 दोनों equation को solve कर लो I hope आप लोग solve कर लोगे तो simple सी mathematics है अब ये आपको solve करना पड़ेगा सारे question तो मैं solve कर नहीं सकता कुछ question आप भी solve करो थोड़ा आप दो फिर थोड़ा हम देंगे 2 equation, 2 variable solve कर लो question number 14 if sodium sulfate is considered to be completely dissociate into ketines and anines the change in freezing point delta TF when 0.01 mole of sodium sulfate is dissolved in this disease ठीक है? तो इसका मतलब molality तो किती हो जाएगी? point 0 क्योंकि एक कीजी में डाला है और definition के साथ से एक कीजी में जित्ता भी mole डाला होता है वो molality की बराबर होता है तो sodium sulfate की molality तो आईगी अब KF की value आपको दे रखिए तो formal लगा लो अब वो बोल रहा है dissociate होता है मतलब non electrolyte नहीं है अच्छा खासा electrolyte है तो vent of factor into M into KF तो इसकी value किती है आजाएगी अब देखो ये cations और nains में कैसे तूटेगा Na2 as of 4 ये पहले वाला ही question है तो ये कित्ता हो जाएगा इससे ions कित्ते बनेंगे 3 molality किती है 0.01 और KF की value किती है 1.86 ठीक है इसको एक बड़ा 100 बोल सकते है तो ये लगभग हो जाएगा 18 को 3 से multiply करो 54 के आसपस 1000 100 से divide कर दिया तो ये लगभग कित्ता आजाएगा आ जाते है question number 15 पे vapor pressure दोनो liquid component का बता रखा है इतना है इतना है मतलब pH 0 तो कित्ता हो गया 105 आगे वाला और octane का पीछे वाला 45 किलो पासकल इसका भी किलो पासकल तो PS भी आपका किलो पासकल में आगा vapor pressure of a solution obtained by mixing this अच्छा ध्यान रहे जो आपन solution का जो PS निकालेंगे vapor pressure निकालेंगे जो कि होता है pH 0 एक्स एच प्लस पी ओ नोट एक्स ओ ये जो formula अपन लगाते हैं ये हमेशा ideal solution के लिए लगाना है आपको ध्यान रखना है इस बात के लिए non-ideal solution में PS की जो ये value है इसमें equal to की जगे या तो greater than आ सकता है या less than आ सकता है इसका मतलब या तो positive deviation होगा है negative deviation होगा इस वाली values है ठीक है तो अब वापस से निकालते दें PS कित्ता हो जाएगा अब एक्स एच एक्स एच तो उसके लिए आपन क्या करते हैं एन एच अपन एक्स प्लस एन ओ एसी आपका X O कित्ता हो जाएगा 1-X H तो एक बार इसकी वाली निकाल लेते हैं पुरा answer आ जाएगा तो उसके लिए N of H पहले आपको पहले निकालना पड़ेगा N of H कित्ता हो जाएगा 25 बटा 100 तो यह कित्ता हो जाएगा 0.25 ठीक है N O कित्ता हो जाएगा 35 by 1 by 4 यह लगबग 1 by 3 के आसपास है तो 1 by 3 मनलब 0.033 और थोड़ा सा कम कर लेते हैं 0.30 एप्रॉक्सिमेट वैल्यू निकाल लेंगे जो भी होगा फिर आप्शन के साब से देख लेंगे केल्कुलेशन टफ हो तो कभी कर एप्रॉक्सिमेशन ले लेना जाए तो उसे साब से पी एस की वैल्यू कित्ती आ जाएगी देख लेते हैं पी एच नॉट एकसो पाँच इंटू एकसेच तो यह देख लेते हैं 0.25 अपॉन 0.55 प्लस तो यह 0.25 अपॉन यह कित्ता हो जाएगा तो लगभग 2.2 मतलब 50% देख लें अगर एकस एच की वैल्यू 0.5 ले लें तो इसकी भी 0.5 के असपास होगी और इसकी वैल्यू कित्ती है 45 यही वैल्यू 0.25 35 35 अपॉन 0.55 ऐसा आजाएगा ठीक है हो गया ऐसा कुछ तो आधा आधा कर लेते हैं दोनों को यह वैल्यू 0.5 के असपास माल लेते हैं ताकि कैलकुलेशन थोड़ी सी आसान हो जाया हमारी अब एक बार यह से पाप करने पड़ते हैं क्या करें जल्दी आंसर लाना है तो 45 प्लस 150 यह 70 वह यह 150 आ जाया 150 अपॉन 2 मतलब 75 के असपास ता आंसर क्या हो जायागा 1 जाते हैं क्वेशन नंबर 16 पे केफ की वैली बता रखिए पानी कितनी है ओटो मोबाइल रेडियेटर में अपन पानी के अंदर इथायल एलकॉल इथायलीन ग्लाइकोल डालते हैं इथायलीन ग्लाइकोल डालने से उसका depression freezing point इतना something कुछ हो गया इसका मतलब डेल्टा टी-फ की वैली तो किती हो गई 2.8 हो गई इतना difference हा जाएगा अभी देखो simple application के उपर बेज सवाल है depression freezing point के उपर क्या होता है कि इथायलीन ग्लाइकोल को जब अपन पानी के अंदर डालते हैं तो उसका freezing point decrease हो जाएगा इसका मतलब अगर अपन बरफीर इलाके में जाएंगे तो पानी जमेगा नहीं क्योंकि freezing point अपना नया वाला कित्ता हो गया पानी का minus 2.8 तो solute के डालने से यह फरक पड़ता है कि जो पानी का आपका freezing point है वो कम हो जाएगा मतलब वो freeze होगा ही नहीं पर हम यही तो चाते हैं अगर जम जाएगा तो radiator अच्छे से work नहीं कर पाएगा जो उसका काम है वो अच्छे से हो नहीं पाएगा तो delta tf आपको 2.8 दे रखा है application के ओपर बेश सवाल था i की value 1 माननी पड़ेगी 1 होती भी है organic जित्ती भी organic solute जित्ते भी है उन सब के लिए i की value कित्ती होती है 1 क्योंकि वो non electrolyte होते हैं पानी के अंदर ठीक है dissolve हो सकता है लेकिन i की value क्या होगी 1 ठीक है dissolve होना अलग चीज है dissociate होना अलग चीज है तो i की value 1 होगी cave की value 1.86 moles आपको पता नहीं है कित्ते डाले आपके ठीक है upon पानी कित्ता है 1 kg दे रखा है और भी बढ़िया directly denominator बना गया molality के expression है यही वाला formula लगाया है जो पहले भी अपन लगा रहे थे i into kf into m molality ठीक है तो यहां से n की value कित्ती आ जाएगी 2.8 upon 1.86 w upon इसका molar mass निकाल लेते हैं 24 प्लस 6 प्लस 32 तो 30 30 और 30 62 हो जाएगा जबी w की value निकालोगे लगभग 93 gram क्या सुपास आएगा तो simple answer number 2 Thank you That's all from my side अब इसके बाद अगली class से मिलेंगे solution के part 2 से लगातार बने रहने के लिए हमारे चैनल को like कीजिए subscribe कीजिए और comment box में बताएं कि इस वाले part 1 से आपको क्या पता चला सबस्यादा maximum question किस topic से है solution के chapter से क्ज़ा है सुप़ सुप़